दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों प्रीवियस ईयर्स पेपर्स रिवीजन में आज की वीडियो में हम सॉल्व करेंगे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित गवर्नमेंट इंटर कॉलेज प्रवक्ता यानी GIC प्रवक्ता के सामान्य अध्ययन का वर्ष 2009 का प्रश्न पत्र, जिसमें हम कुल 30 प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। हालांकि नए पैटर्न के अनुसार अब जीआईसी प्रारंभिक परीक्षा में सामान्य अध्ययन के 40 और आपके वैकल्पिक विषय से 80 प्रश्न पूछे जाएंगे, तो आप 40 प्रश्नों के हिसाब से अब सामान्य अध्ययन को तैयार करिएगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। जीआईसी प्रवक्ता परीक्षा प्रीवियस ईयर्स पेपर्स रिवीजन वर्ष 2009 का सामान्य अध्ययन का प्रश्न पत्र। दोस्तों आज की वीडियो का जो पहला प्रश्न है, देखिए सामान्य विज्ञान से संबंधित है। एक जेट इंजन की कार्यप्रणाली किसके संरक्षण पर निर्भर करती है, आपको बताना है। ऑप्शन है आपके द्रव्यमान, ऊर्जा, रेखीय संवेग या कोणीय संवेग। तो सही उत्तर है ऑप्शन सी, रेखीय संवेग। दोस्तों जेट इंजन की कार्यप्रणाली रेखीय संवेग संरक्षण पर आधारित होती है और जेट इंजन जो है वो वातावरण या परिवेश से ऑक्सीजन प्राप्त करके अपने लिए थ्रस्ट प्राप्त करता है। अगला प्रश्न है, ग्रहों की गति के नियमों का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था, आपको बताना है। न्यूटन के द्वारा, केपलर के द्वारा, गैलीलियो या कॉपरनिकस। तो सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन बी, केपलर के द्वारा। दोस्तों जर्मन गणितज्ञ और खगोलविद जॉन केपलर ने दो आकाशीय पिंडों की गति का वर्णन करने के लिए ग्रहों की गति के तीन नियमों का प्रतिपादन किया था। तो सही उत्तर है ग्रहों की गति से संबंधित नियमों का प्रतिपादन केपलर के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है, देखिए कुष्ठ रोग उत्पन्न किया जाता है किसके द्वारा, जीवाणु, विषाणु, कवक या प्रोटोजोआ। तो सही उत्तर है कुष्ठ रोग जो है लेप्रोसी, ये जीवाणुओं के द्वारा दोस्तों उत्पन्न किया जाता है और ये एक संक्रामक रोग है जो माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री और माइकोबैक्टीरियम लेप्रोमोटेसिस नामक जीवाणुओं के कारण फैलता है। अगला प्रश्न है, अम्ल वर्षा के लिए उत्तरदायी गैसीय प्रदूषक कौन है? ऑप्शन देखिए, कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, अमोनिया या सल्फर डाइऑक्साइड। तो सही उत्तर है दोस्तों सल्फर डाइऑक्साइड। देखिए औद्योगिक जो प्रदूषण होता है उससे सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रस ऑक्साइड वायुमंडल में पहुंचते हैं और ऑक्सीजन और बादल के जल के साथ रासायनिक अभिक्रिया करके दोस्तों सल्फ्यूरिक अम्ल, जो सल्फर डाइऑक्साइड होता है वो सल्फ्यूरिक अम्ल, जो नाइट्रस ऑक्साइड होता है औद्योगिक प्रदूषण से निकला हुआ उससे नाइट्रिक अम्ल बनाकर वर्षा के साथ पृथ्वी पर गिरते हैं, इसको अम्लीय वर्षा कहते हैं। और ये अनेक प्रकार के इमारतों और जो पुरातत्व के संबंधित अपने जो स्मारक होते हैं उनको नुकसान पहुंचाते हैं।
अगला प्रश्न है, हमारे शरीर में आनुवांशिकता की इकाई को क्या कहा जाता है? आपको बताना है, गुणसूत्र, डीएनए, जीन या केंद्रक। तो सही उत्तर है दोस्तों, हमारे शरीर में आनुवांशिकता या जेनेटिक्स की इकाई जो है उसको जीन कहा जाता है। दोस्तों आनुवांशिकता का जनक किसे कहा जाता है? तो ग्रेगर जॉन मेंडल। देखिए ग्रेगर जॉन मेंडल को आनुवांशिकता का जनक कहा जाता है और इन्होंने अपने प्रयोग मटर के पौधों पर किया था। दोस्तों देखिए क्रोमोसोम जो होता है वो डीएनए की बनी ऐसी सूक्ष्म संरचनाएं होती हैं जो आनुवांशिक लक्षणों को धारण करती हैं और उनको एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में स्थानांतरित करती हैं, उनको जीन कहा जाता है और जीन जीवों के आनुवांशिकता की मूल इकाई होती है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से किस पाकिस्तानी नागरिक को भारत सरकार द्वारा भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? आपको बताना है कि किस पाकिस्तानी नागरिक को भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। ऑप्शन है खान अब्दुल गफ्फार खां, लियाकत अली खां, एम ए जिन्ना या मोहम्मद इकबाल। तो सही उत्तर है दोस्तों खान अब्दुल गफ्फार खां। दोस्तों भारत रत्न जो है उन्नीस सौ चौवन से दिया जाना शुरू किया गया था और खान अब्दुल गफ्फार खां पाकिस्तानी नागरिक थे जिनको उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत में लाल कुर्ती चलाने वाले खुदाई खिदमतगार या रेड शर्ट मूवमेंट के संस्थापक माना जाता है। इनको दोस्तों खान अब्दुल गफ्फार खां को फ्रंटियर गांधी या सीमांत गांधी के नाम से भी जाना जाता है और ये भारत रत्न सम्मान प्राप्त करने वाले पहले गैर भारतीय नागरिक थे। अगला प्रश्न है, आपको बताना है कि अष्टाध्यायी किसके द्वारा लिखी गई है? तो उत्तर है पाणिनि के द्वारा। दोस्तों अष्टाध्यायी व्याकरण के आचार्य पाणिनि के द्वारा लिखी गई है और ये नंद शासक महापद्मनंद के मित्र थे। अगला प्रश्न आसान सा है, अष्टादश पुराणेषु आप पढ़ते भी हैं तो पुराणों की संख्या कितनी है? तो सही उत्तर है पुराणों की संख्या अट्ठारह है। अगर जो आप पुराणों के बारे में जानना चाहें तो देखिए पुराणों की रचना लोमहर्ष और उनके पुत्र उग्रश्रवा द्वारा की गई थी और पुराणों की संख्या दोस्तों अट्ठारह है। देखिए मत्स्य पुराण, देखिए मत्स्य पुराण, मार्कंडेय पुराण, भविष्य भागवत पुराण, ब्राह्मण पुराण, ब्रह्मांड पुराण, ब्रह्म वैवर्त पुराण, ब्रह्म पुराण, वामन पुराण, बाराह पुराण, विष्णु पुराण, वायु पुराण, अग्नि पुराण, नारद पद्म पुराण और लिंग पुराण, गरुड़ पुराण तथा कूर्म पुराण और स्कंद पुराण, ये हमारे अट्ठारह पुराण हैं। और इनकी रचना दोस्तों पुराणों का जो संकलन है वो लोमहर्ष ऋषि और उनके पुत्र उग्रश्रवा द्वारा की गई थी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट ने अंग्रेजों को बंगाल में शुल्क मुक्त व्यापार की सुविधा प्रदान की थी? आपको बताना है अकबर, जहांगीर, बहादुर शाह या फर्रुखसियर। तो सही उत्तर है ऑप्शन डी फर्रुखसियर। दोस्तों मुगल शासक फर्रुखसियर के द्वारा सन 1717 ईस्वी में एक फरमान जारी किया गया था जिसमें अंग्रेजों को तीन हजार रुपये वार्षिक कर के बदले बंगाल में बिना अतिरिक्त चुंगी दिए व्यापार करने की सुविधा प्रदान की गई थी। तो दोस्तों वो मुगल सम्राट फर्रुखसियर था जिसके समय में अंग्रेजों को बंगाल में शुल्क मुक्त व्यापार की सुविधा मिली थी। अगला प्रश्न आपको बताना है कि शेख निजामुद्दीन औलिया की दरगाह कहाँ पर स्थित है? आगरा, अजमेर, दिल्ली या फतेहपुर सीकरी। तो सही उत्तर है दोस्तों चिश्ती सिलसिले के प्रमुख सूफी संत जो है शेख निजामुद्दीन औलिया की दरगाह दिल्ली में है। और दोस्तों ये गुरु जो है बाबा फरीदुद्दीन गज शकर, जिन्हें बाबा फरीद के नाम से जाना जाता था, उनके दो प्रमुख शिष्य थे हजरत निजामुद्दीन औलिया और हजरत अलाउद्दीन साबिर। शेख निजामुद्दीन औलिया की दरगाह दिल्ली में स्थित है और 1325 में मरने के बाद मरणोपरांत इनको गियासपुर दिल्ली में दफनाया गया था। तो शेख निजामुद्दीन औलिया की दरगाह दिल्ली में स्थित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, पूर्ण स्वराज की घोषणा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में हुई थी? तो ये ऐतिहासिक अधिवेशन था दोस्तों, पूर्ण स्वराज की घोषणा ये लाहौर अधिवेशन दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था। इसकी अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की थी दोस्तों, और इसी में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया था और इसी तिथि को घोषित हुआ था कि प्रतिवर्ष 26 जनवरी को स्वाधीनता दिवस मनाया जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित घटनाओं को कालानुक्रम के अनुसार व्यवस्थित करिए। असहयोग आंदोलन, जलियांवाला बाग हत्याकांड, इसके अलावा गांधी का चंपारण सत्याग्रह और सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो देखिए गांधी का जो चंपारण सत्याग्रह है ये सबसे पहले 1917 में, इसके बाद जलियांवाला बाग हत्याकांड आप जानते हैं 1919 में, 13 अप्रैल 1919 को। इसके अलावा इसके बाद दोस्तों असहयोग आंदोलन 1 अगस्त 1920 को शुरू हुआ था और सविनय अवज्ञा आंदोलन 6 अप्रैल 1930 से प्रारंभ हुआ था। तो सबसे पहले आपका आ जाएगा चम जल देखिए चंपारण, जलियांवाला बाग, असहयोग आंदोलन और सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, सही उत्तर हो जाएगा 3, 2, 1 और 4। अगला प्रश्न है दोस्तों, एक महत्वपूर्ण प्रश्न कथन है कि भारतीय राष्ट्रवाद ब्रिटिश राज का शिशु था, ये कथन किसका था? ऑप्शन है आपके Bipin Chandra, R Copland, R C Majumdar और पी ई रॉबर्ट्स। तो सही उत्तर है आर कोपलैंड का कथन है कि इंडियन जो नेशनलिज्म था वो ब्रिटिश राज का शिशु था। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय उपनिवेश के लिए प्रभुसत्ता संपन्न संविधान सभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शन है सी राजगोपालाचारी, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, इसके अलावा देखिए राजेंद्र प्रसाद या सच्चिदानंद सिन्हा। तो सही उत्तर है दोस्तों यहाँ पर देखिए संविधान सभा के प्रथम अध्यक्ष पूछ रहा है। सच्चिदानंद सिन्हा को आप जानते हैं दोस्तों कि 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की बैठक जो आरंभ हुई थी, इसमें सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। लेकिन 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष नियुक्त किया गया। तो सही उत्तर है दोस्तों कि भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 के द्वारा ही संविधान सभा भारतीय अधिराज्य के लिए संप्रभु संविधान सभा बनी थी, इसलिए इसके तत्कालीन अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद थे। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, मुस्लिम लीग द्वारा पाकिस्तान का प्रस्ताव कब पारित किया गया था आपको बताना है। ऑप्शन है आपके फरवरी 22 में, 1922 में, दिसंबर 1928 में, मार्च 1940 में या सितंबर 1944 में। तो सही उत्तर है मार्च 1940 में। दोस्तों मुस्लिम लीग का लाहौर अधिवेशन 22 से 24 मार्च 1940 को हुआ था। इसकी अध्यक्षता मोहम्मद अली जिन्ना ने की थी और इसी अधिवेशन में पाकिस्तान का प्रस्ताव पास किया गया था, जिसके तहत भारत का विभाजन करके एक पृथक मुस्लिम राष्ट्र पाकिस्तान की मांग की गई थी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस अधिकार को भीमराव अंबेडकर द्वारा संविधान का दिल और आत्मा की संज्ञा दी गई है? तो दोस्तों भारतीय संविधान के निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा संवैधानिक उपचारों के अधिकार, जो कि अनुच्छेद 32 में वर्णित है, इसको संविधान का हृदय और आत्मा की संज्ञा दी गई है। अगर लेकिन ऐसे सामान्य ढंग से पूछा जाए तो भारतीय संविधान की आत्मा भारतीय संविधान की उद्देशिका या प्रस्तावना को कहा जाता है, लेकिन डॉक्टर अंबेडकर के कथन के अनुसार जो संवैधानिक उपचारों का अधिकार है वो संविधान का हृदय और आत्मा है। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में उसके संशोधन की प्रक्रिया दी गई है? तो आप जानते हैं अनुच्छेद 368। ये भारतीय संविधान के भाग 20 में अनुच्छेद 368 को संविधान संशोधन और इसकी व्यवस्था में संशोधन की शक्ति प्रदान की गई है। और संविधान में तीन प्रकार से संशोधन किए जा सकते हैं, संसद के साधारण बहुमत से, संसद के दो तिहाई बहुमत से और राज्य के विधानमंडल की स्वीकृति से। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय न्यायालय के किस अनुच्छेद के तहत सर्वोच्च न्यायालय भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों की सुरक्षा करता है? ऑप्शन है अनुच्छेद 74, अनुच्छेद 56, अनुच्छेद 16 या अनुच्छेद 32। तो सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन डी अनुच्छेद 32। देखिए अनुच्छेद 32 के तहत सर्वोच्च न्यायालय और अनुच्छेद 226 के तहत उच्च न्यायालय मौलिक अधिकारों के उल्लंघन की स्थिति में उपचार प्रदान करते हैं।
अगला प्रश्न है, देखिए, भारत का राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपात की घोषणा कर सकता है यदि खतरा है बाह्य आक्रमण का, आंतरिक अशांति का, सशस्त्र विद्रोह का या सांप्रदायिक संघर्ष का। तो उत्तर है दोस्तों, भारतीय संविधान में जो राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह से, यानी युद्ध, बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह, तीन तरह की स्थितियां दी गई हैं कि दोस्तों अनुच्छेद जो है आंतरिक अशांति शब्द पहले था, लेकिन आंतरिक अशांति शब्द ये है, इसको चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा इसके जगह पर जो है सशस्त्र विद्रोह ला दिया गया और सांप्रदायिक संघर्ष का इसमें कहीं कोई मामला नहीं है। तो बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह, युद्ध, बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह की स्थिति में जो है आपात की उद्घोषणा भारतीय राष्ट्रपति कर सकता है। तो एक और तीन, देखिए ऑप्शन एक और तीन आपके सही सुमेलित हैं, विकल्प डी सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा नीति निदेशक तत्व है? समान आचार संहिता, प्रेस की स्वतंत्रता, धर्म की स्वतंत्रता, विधि के समक्ष समानता। तो देखिए प्रेस की स्वतंत्रता, धर्म की स्वतंत्रता और विधि के समक्ष समानता ये फंडामेंटल राइट्स यानी मौलिक अधिकारों की श्रेणी में आते हैं, लेकिन समान आचार संहिता डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट है। तो देखिए समान आचार संहिता नीति निर्देशक तत्व है, ऑप्शन ए आपका सही है। अगला प्रश्न है दोस्तों, टर्की का कौन सा नगर पश्चिम का द्वार कहा जाता है? ऑप्शन है आपके अंकारा, अदाना, इजमिर या इस्तांबुल। तो सही उत्तर है ऑप्शन डी इस्तांबुल। दोस्तों टर्की के नगर इस्तांबुल को पश्चिम का द्वार कहा जाता है और इस्तांबुल का विस्तार यूरोप और एशिया दोनों ही महाद्वीपों में है। अगला प्रश्न है, फाकलैंड धारा कहाँ प्रवाहित होती है, आपको बताना है। तो सही उत्तर है फाकलैंड धारा ठंडी जलधारा है जो कि अर्जेंटीना के पूर्वी तट के सहारे प्रवाहित होती है। ये दक्षिण की ओर से आती है और अटलां-, दक्षिणी अटलांटिक महासागर में चलने वाली ठंडी जलधारा है। ब्राजील धारा और फाकलैंड धारा का मिलन अर्जेंटीना के तट पर होता है, इसलिए अर्जेंटीना के पूर्वी तट के सहारे फाकलैंड धारा प्रवाहित होती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है, आपको बताना है। इसमें राजधानियां हैं और प्रमुख देश हैं। तो देखिए साइप्रस, साइप्रस का दिया है बगदाद, ये सही सुमेलित नहीं है दोस्तों, क्योंकि साइप्रस की राजधानी आपकी बगदाद नहीं बल्कि निकोसिया है। लेबनान, लेबनान की राजधानी दोस्तों बेरूत है, ये सही है। टर्की की राजधानी अश्गाबात नहीं बल्कि अंकारा है और यूक्रेन की राजधानी अकमोला नहीं बल्कि कीव है। तो देखिए कीव और अंकारा टर्की की राजधानी है और साइप्रस की राजधानी आपकी हो जाएगी निकोसिया। तो ये आपका सही उत्तर हो जाएगा कि सही सुमेलित केवल लेबनान है, ऑप्शन बी सही उत्तर है।
अगला प्रश्न है वास्पोरस जल संधि। दोस्तों वास्पोरस जल संधि किसको जोड़ती है? तो सही उत्तर है काला सागर और मारमरा सागर को। वास्पोरस जल संधि काला सागर और मरमरा सागर को जोड़ती है। ओंटराटो जल संधि दोस्तों ये एड्रियाटिक सागर और भूमध्य सागर को जोड़ती है। एड्रियाटिक और भूमध्य सागर को ओंटरांटो जल संधि जोड़ती है और कर्च जल संधि काला सागर और जो है अजोव सागर को जोड़ती है। तो देखिए हमारा उत्तर है वास्पोरस जल संधि काला सागर और मारमरा सागर को जोड़ती है। अगला प्रश्न है देखिए विश्व में पेट्रोलियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? तो कुवैत, ईरान, सऊदी अरब या रूस। ये दोस्तों पुराने डाटा के आधार पर ये प्रश्न पूछा गया था, लेकिन वर्तमान में जो हमारे पास वर्तमान के आंकड़े हैं उसमें पहले नंबर पे तेल उत्पादक देशों में यूएसए यानी संयुक्त राज्य अमेरिका है, दूसरे स्थान पर सऊदी अरब है, सऊदी अरब, तीसरे स्थान पर दोस्तों रूस है, तीसरे स्थान पर तेल उत्पादक देशों में रूस है और चौथे स्थान पर इस समय कनाडा का स्थान आ गया है। तो देखिए यूएसए पहले स्थान पर है सबसे बड़ा, इसके अलावा दूसरे स्थान पर सऊदी अरब है तेल उत्पादक और तीसरा रूस है और चौथा कनाडा है। तो यहाँ पर देखिए ये ऑप्शन अगर जो अब ये प्रश्न आपसे पूछा जाएगा विश्व में पेट्रोलियम का सबसे बड़ा उत्पादक या दूसरे क्रम का उत्पादक, तो याद करिए अमेरिका जो है पहले नंबर पे है और दूसरे नंबर पर दोस्तों सऊदी अरब है। अगला प्रश्न है भारत ने अपना सौवां क्रिकेट टेस्ट मैच खेला था किसके साथ? तो दोस्तों भारत ने सौवां cricket match test cricket match England के विरुद्ध उन्नीस सौ सड़सठ में सोलह खेला था। तो देखिए और सौवां टेस्ट क्रिकेट भारत ने उन्नीस सौ सड़सठ में खेला था। यहाँ पर आ, जो है प्रश्न जो है थोड़ा सा देखिए चेंज करना पड़ेगा। भारत ने अपने सौवीं टेस्ट विजय, ये प्रश्न अगर जो कहा जाए तो यहाँ ऑप्शन मिल जाएंगे। भारत ने अपनी सौवीं टेस्ट विजय कब प्राप्त की है, किस देश के विरुद्ध? तो सही उत्तर है श्रीलंका के विरुद्ध। दोस्तों भारत ने टेस्ट क्रिकेट इतिहास में सौवीं जीत श्रीलंका के विरुद्ध एक पारी और 144 रन से जीती थी, जो कि कानपुर में खेला गया था। लेकिन सौवां टेस्ट मैच उसने इंग्लैंड के विरुद्ध उन्नीस सौ सड़सठ में खेला था, जिसमें 132 रन से हार का सामना करना पड़ा था। अगला प्रश्न है दादा साहब फाल्के पुरस्कार 2007 दिया गया। तो देखिए पुरस्कारों में ये करंट जो है करंट अफेयर्स आप देख लीजिएगा। दादा साहब फाल्के पुरस्कार किसको दिया गया है? दोस्तों दादा साहब फाल्के पुरस्कार 2007 की बात नहीं करते हैं। देखिए 2018 का दादा साहब फाल्के पुरस्कार अमिताभ बच्चन को दिया गया था, लेकिन लेटेस्ट जो 2021 का दादा साहब फाल्के पुरस्कार है ये रजनीकांत को दिया गया है। रजनीकांत आप जानते हैं तमिल फिल्म अभिनेता हैं। रजनीकांत को 2021 का दादा साहब फाल्के पुरस्कार प्रदान किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सितंबर 2009 में सुनामी द्वारा सैकड़ों लोगों की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो उत्तर है सामोआ द्वीपों में। सितंबर 2009 में आया था सुनामी। डूरंड कप 2009 का विजेता कौन है? तो यहाँ पर ये पुराना हो गया है करंट अफेयर्स। डूरंड कप जो अभी हाल में हुआ है, देखिए ये 2019 में डूरंड कप हुआ था, जिसका विजेता दोस्तों केरल है, जिसका नाम गोकुलम है। Gokulam Kerala Durand cup football का विजेता है। और डूरंड कप दोस्तों बहुत ही पुराना जो है फुटबॉल मैच प्रतियोगिता है। इसमें मोहन बागान और जो केरल की टीमें हैं उसमें फाइनल में खेली थी। अगला प्रश्न और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है दोस्तों, अंटार्कटिक अंटार्कटिक में भारत द्वारा निर्माणाधीन नए शोध स्टेशन का नाम क्या है? ऑप्शन है दक्षिण गंगोत्री, भारती, दक्षिणायन या मैत्री। तो सही उत्तर है दोस्तों भारती। देखिए, भारत ने दिसंबर उन्नीस सौ तिरासी में अंटार्कटिक महाद्वीप पर भू संरचना, मौसम, पर्यावरण, जीवाश्म, खनिज आदि के परीक्षण के लिए एक अस्थायी मानव युक्त केंद्र दक्षिण गंगोत्री, तो अंटार्कटिका में दोस्तों दक्षिण गंगोत्री स्थापित किया था तिरासी में, उन्नीस सौ तिरासी में। उन्नीस सौ अट्ठासी में मैत्री की स्थापना की गई और दो हज़ार बारह, बारह में अंटार्कटिका में दोस्तों भारत द्वारा तीसरा जो अनुसंधान केंद्र है वो है मैत्री, केवल भारतीय मैत्री और भारतीय अनुसंधान केंद्र ही सेवा में है। तो देखिए, सबसे पहले दक्षिण गंगोत्री, उसके बाद मैत्री और फिर भारती। तो सही उत्तर है अंटार्कटिका में भारत के नए निर्माणाधीन शोध स्टेशन का नाम भारती है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। इसमें आपने GIC प्रवक्ता परीक्षा यानी गवर्नमेंट इंटर कॉलेज प्रवक्ता परीक्षा के आगामी परीक्षाओं के लिए सामान्य अध्ययन के प्रीवियस ईयर्स पेपर को सॉल्व किया और इसमें कई ऐसे प्रश्न हैं जिनसे आप आकलन लगा सकते हैं कि करंट अफेयर्स से जो प्रश्न हैं वो कहाँ से बन रहे हैं और इसके अलावा भारतीय इतिहास, राज्य व्यवस्था और भूगोल से जो प्रश्न बन रहे हैं वो किस टाइप के बन रहे हैं। तो एक मोटे-मोटे तौर पे आप देखेंगे तो ये प्रश्न बहुत कठिन नहीं है और अगर जो आप अच्छे से तैयारी करें तो इनको आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। हालांकि एक महत्वपूर्ण सूचना ये है कि अब निगेटिव मार्किंग या जो आप अगर जो किसी प्रश्न का गलत उत्तर देंगे तो आपके अंक काटे जाएंगे। नकारात्मक मार्किंग में आपका जो है आपको सटीक उत्तर देना पड़ेगा। यदि आप उस प्रश्न को सही जानते हो तभी उसको हल करिए, नहीं तो आपके जो प्रश्न सही हैं उसी में से कटौती करके जो है घटा दिए जाते हैं। तो देखिए, इसीलिए ये तैयारी बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, क्योंकि आपको बहुत अच्छे से सटीक ढंग से सही सही उत्तर जानना ज़रूरी होगा, तभी आप प्रश्नों को सही सही अटेम्प्ट करके इस परीक्षा में सफलता पा सकते हैं। तो वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।